हर्योग, सुबह जब हम उठते हैं और ब्रेश करते हैं, तो उससे पहले आप तालू को जरूर साफ किया केजिए। जैसे हम जीप को साफ करते होंगे, यदि नहीं करते तो जरूर करें, दो उंगलियों को मुग के अंदर ले जाकर जीप को अच्छी तरह से पीछे तक रगड़ रगड़ कर साफ करें, और जो कफ आए उसको निकाल दे, उसको थुक दे, तीन से चार बार जिवा को पीछे तक रगड़ कर साफ करने से, जो चिपका हुआ कफ है जीप के उपर, वो निकल जाता है, इसके बात क्या करना है, सीधे हाथ के अंगुठे को मुग के अंदर ले जाओ, मुग खोलो, और उपर तालू को पीछे तक रगड़ कर साफ कर दो, तो जैसे आप पीछे तक साइड में पीछे तक साफ करेंगे, फिर वाँ जो चिपका हुआ कफ था, आप जो थूकेंगे, तो कफ फिर बाहर निकलेगा, तीन से चार बार रगड़ कर तालू को जरूर रोज सुभे उतने के बाद खाली पेट साफ जरूर करना, और आप पाएंगे, कुछ घाडा सा कफ जैसे रात भर का चिपका हुआ कफ था, आप साफ कर लेते हैं, किवल तालू को साफ करने से जल्दे से बाल सफेद नहीं होते हैं, तालू को साफ करने से नजला जुकाम की शिकायत नहीं होती और जिनको बहुत जाते साइनस की शिकायत रहती हैं, उनके लिए बहुत ही ला लापकारी हो जाता है जिनको सांस लिने में तकलीफ रहती है उनके लिए तालू साफ करना लापकारी हो जाता है और तालू के साफ करने के बाद आप अपने नाक को भी अच्छी तरह से दोनों नाक को पूरे स्वांस भरने के बाद स्वांस को निकाले और टेजी से नाक को सा अर्थाथ सुभे को ही आप अपने साइनस को अच्छी तरह से साफ करेंकी इसके बाद मुह में पानि भरणी अभी आपने तालू साफ या था नाक साफ कर री मुह में पानी भर लिया और आखों में पानी के चपके देने शुरू करें, जैसे एक आख को पहले अच्छी तरह से करीब 40 बार, गिंती के साथ कम से कम 40 बार आप छपके देना शुरू करें, हाँ ध्यान दखेंगे, जब आप छपके दें, तो जो पानी है वो सीधी आख भी न टकराए, आपकी गाल पे जाए और धीरे से आख पर होना शुरू को जाएगा, और जो रात भर सोने के कारण से जो उसमें एक जलन्स ही रहती थी, वो आखें निर्मल होने लगी तो हमने सुबह ही तालू साफ कर लिया, जीब साफ कर ली, नाक साफ कर ली और फिर आखों को भी अच्छी तरह से पानी के साथ साथ कर लिया, तो तो उतना दिन भर एक हलकापन बना रहेगा और इदी इनको अच्छी तरह साफ नहीं करेंगे तो देरे-देरे चुकि यह कफ का इस्थान है चार्ती से लेकर सिर्थ तक का तो देरे-देरे कफ की व्रद्धी होकर अनिक प्रकार के रोग हमाने शरीप में पैदा होने होते हैं तो इस चुटे से भ्यासे उनको जरूर किया किजिए हरीओ